आज दी वीटियो दो टोपिक है, देट स्कॉल्ड ट्रान्स्मेशन लूत डेताट्रा ट्रांस्मेशन सिटू करके है, घौन शक्षी करने काम दाइन है लूझोर सेंद्र करनाा है ताउन्हों ट्रांस्पर करने मिडियमशन और हुआ जरह डेटा या इन्फरमेशन एक जगह तो दूसरी जगह ते जा रही है ता उस मीडियम नों की कवांगे जड़ी data transmission mode जेड़ी speed दे उपर data एक जगा तो दूसरी जगे ते जा रहा है उसनों कमांगे data transfer rate या data transmission speed कमांगे जेड़ा data transmission है ओहो megabits दे विच भी हो सकता है megabytes दे विच भी हो सकता है जेड़ा medium तुसी data transmission दे लिए use कर रहे हो ओही तो हड़ी जेड़ी data transmission दे speed है उसनों reflect करदा है so depending upon the requirement data transmission modes किने तरिक दे हन data transmission mode दा मतलब की है direction of data flow between two linked devices मतलब दो devices जेड़ी एक दुझे देना connect हन उनना दे विच जेड़ी direction of flow है data flow दी direction किस तरिके दी है that is called transmission mode हुझे जेड़ा transmission mode है एहे तिन तरिके दा हो सकदा है first one is simplex, second one is half duplex, third one is full duplex हुझे गल कर यह अपर simple mode दी ता simplex mode दे विच क्या होंदा है communication जेड़ी है वो सिर्फ एक direction दे विच होंदी है जी मैं तुसकी डाइग्राम दे विच देख रहे हूं एक A है एक B है जेड़ा A है वो data send कर सकदा है और receive नहीं कर सकदा at the same time जेड़ा receiver है और data receive कर सकदा है और send नहीं कर सकदा ता इस mode नो की कमांगे आप यूनी directional mode मतलग एक direction दे विच जदो data send कर दे हां ता की कहने है आपा simplex mode हुझे इस simplex mode नो आप एक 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 एक्जाम्पल दे तुरू लेके चल देया जिवे वन वेः ट्रेफिक हों मतलग गड़िया ने सिर्फ इक ड्रेक्षण दे विच मोव हुं दिया रहे हैं ने वनवेः ट्रेफिक दी इन्फोर्मेशन जेड़ी है वो की हुंदी है जस्ट लाइक जिमें रेडियो है टेलीवीजन है इस दे विच तुसी की है एक जगा तो डेटा ट्रांस्मेशन हो रहा है तुसी उस दे विच डेटा सेंड नहीं कर सकते ता इसनों की कमागे अपपा सिंप्लेक्स मोड जे अपां एक कंप्योटर सिस्टम देड़ करिये था कंप्योटर सिस्टम डेड़ीज जिडे ये वी कीबोड है मुनीटर है प्रिंटर ने एक्जांपल में simplex devices दियां जिमें के keyboard है और data enter कर ली यूज होंदा है जनों की monitor दे printer हनों डिस्प्ले कर ली यूज होंदा है बट जिन्नी भी direction है data दी ओ यूणि direction है मतलब एक center है और दूसरा जड़ा है और receiver है अब ज़े अपका है इक तरीके नाल a to b data send होंदा है और simplex mode दे विच जड़ा unit direction दे विच होंदा है next जो है that is called half duplex half duplex दे विच की होंदा है data transmission होंदा बोथ directions दे विच होंदा है मतलब जड़ी communication है और बोथ directions दे विच होंदी है but single at one time मतलब की है जड़ा data है और send and receive जड़ा होंदा है और alternatively होंदा है तूसी एक जगा तो दूसरी जगा data send कर रहे हो ता दूसरी जगा तो वापस data जड़ा पहली जगा दे उपर भी send कर सकते हों जिमें diagram दे विच तूसी देख रहे हों A is the sender B is the receiver ता एक time ते A तो B जड़ा data है और चला जाएगा एक जगा send कर दा है और दूसरा जगा message नो receive कर दा है और दोनों जड़े ने at the same time जड़ा हो communication नहीं कर सकते similarly जड़े internet दे उपर आप ब्राउजिंग कर दे हैं जिवें आप गूगल क्रोम दे उपर कर दे हैं तुसी सब तो पहला किसे page नो request कर दे हो उस तो बाद पेज डाउनलोड होंदा है और डाउनलोड करके तो हड़े उपर इसनों कहने आपा half duplex next one is full duplex दी करिए इस दी विच क्या है बोट डिरेक्शन दी विच जड़ा डेटा सेंड होंदा है इसनों बाइड्रेक्शनल सिस्टम भी क्या जन्दा है बोट डिरेक्शन दा मतलब किया है एड दा सेम टाइम डेटा सेंटर भी हो सगदा है और रिसी एक mobile phone या telephone system दे उपर दो person दुझे नाल गल कर दे हैं तो दोनों जने ओ सेंटर भी है receiver है मतलब क्या है दोनों जने at the same time speak भी कर सकते हैं और listen भी कर सकते हैं ता इसनों की कमा गया पा full duplex mode जि में तुसी diagram दे विच देख रहे हो A और B और दोना दी जने डिरेक्शन है that is called bi-directional system जब पक करिए half duplex एंड full duplex दी ता half duplex दे विच की है communication जने है both directions दे विच हुन दी है बट एक direction दे विच at one time हुन दी है full duplex दे विच direction जड़िया same time दे उपर दोनों जड़िया direction दे विच हो सकते है data जड़ा send और receive होनदा है alternatively होनदा है full duplex दे विच जड़ा data और send receive होनदा हो simultaneously होनदा है जड़ा full duplex mode है slow mode of communication है जदके full duplex जड़ा हो faster mode of communication है जड़ा example दी गल करिए तब full duplex दी जड़ी example है walkie talkie system है और जड़ी full duplex है उस दी जड़ी example हो telephone system है next जो है network या types हुन जड़ा गल करिए network या types आप starting को पढ़दे आ रहे हैं जड़ा network है वो basically तिन तरिके दा हुनदा है local area network metropolitan area network और wide area network ये local area network दी ता ए जड़ा है बहुत छोटे area दे विच setup होनदा है just like few kilometers से विच होनदा है एक building दे विच office दे विच या किसे campus दे विच different different devices नो एक दुझे दे नाल connect कर ली अपा local area network नो use कर दे हाँ so that जिन्ने वी devices हैं एक दुझे दे नाल communicate कर सकन और जड़ा data resources ने उना नो share कर सकन उन इस दे विच जिन्नियावी cables यूज हुन दिया हन और twisted pair coxial cable या fiber optics जड़े ने ऐसा communication medium दी तरह यूज हो सक दिया हन जिड़े hardware devices हन जिमें के printer है software है और जिड़े ने share more दे विच हुन दे हन मेट्रोपॉलिटन एरिया network मैन हुन जे अपा गल करिये मैन दी ता इस दे विच जिड़े computer resources ने और geographical area या regional जिड़ा है और बहुत ज़्यादा वड़ा हो जानदा है मतलब किया है as compared to land जिड़ा मैन दा area है और बहुत ज़्यादा large होंदा है और इस दी ज़्यादी capacity है as compared to land ज़्यादा resources नो handle करंदी होंदी है इस दी ज़्यादी range है और हो 10 km तो लेके 55 km तक हो सक दी है next one is when when is called wide area network इस दे विच की है एक country या एक continent दे विच जिनने वी resources हन computer हन उना नो जदो अपा worldwide share कर देने है ता ओह की बन जानदा है when बन जानदा है जड़ा when है ओह लेन और मैंदा और इस दे विच ज़्यादी distance limit है और कुछ भी नहीं होंदी तुसी unlimited distance limit नो when दे विच cover कर सकते हो जिनने वी computer ने worldwide एक दूजे ना connected होंदे है और तुसी long distance दे विच जड़ा data images audio video है और एक दूजे ना शेयर कर सकते हो हुने एक basic difference है land man और when दा जे अपा land दी गल करिये ता इस दे विच की है एक office classroom या building दे computer नो एक दूजे ना connect केता जानदा है जे अपा man दी गल करिये ता एक city दे विच जिमें city cable network है उसनो connect करदा है वैन दे विच अपा जड़ी है devices हन ओ एक दूजे ना without any limit connect होंदी हन दिन building दे विच land होंदा है man जेड़ा है ओहो small town दे विच होंदा है और when दी कोई geographical limit नहीं होंदी land जेड़ा है हो height speed data नो send करदा है because एक limited area दे विच होंदा है man दी जेड़ी speed है as compared to land जेड़ी हो slow होंदी है और when दी जेड़ी speed है ओह vary करदी है depend upon the location because इस दे विच land और man एक दूजे ना connected होंदे हन जेड़ा हुआ जेड़ा है